Australia ने भारत से पर्थ टेस्ट एक सौ छियालीस रनों से जीत लिया है। भारतीय टीम दो सौ सतासी रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए पांचवें दिन लंच से पहले ही एक सौ चालीस रनों पर सिमट गई। इस जीत के साथ ही मेजबान टीम ने सीरीज में एक एक से बराबरी हासिल कर ली है। चार टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट छब्बीस दिसंबर से मेलबर्न में खेला जाएगा। भारत ने एडिलेड टेस्ट में इकतीस रनों से जीत हासिल की थी। Australia की ओर से दूसरी पारी में मिशेल स्टार्क और नाथन लियोन ने तीन तीन विकेट हासिल किए, जबकि जोश हेजलवुड ने और पैट ने दो दो विकेट चटकाए। मैच में कुल आठ विकेट लेने वाले नाथन को मैन ऑफ the match का अवार्ड मिला। आखिरी दिन भारतीय टीम अपने स्कोर में महज अट्ठाईस रन ही जोड़ पाई। दूसरे क्रिकेट टेस्ट के चौथे दिन दो सौ सतासी रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए भारत ने एक सौ बारह रनों पर पांच विकेट गंवा दिए थे। दिन का खेल खत्म होने तक हनुमा विहारी चौबीस और ऋषभ पंत नौ रन बनाकर खेल रहे थे। पांचवें दिन यानी कि मंगलवार को जसप्रीत बुमराह जीरो आखिरी विकेट के रूप में आउट हुए। उन्हें पैंट ने अपनी गेंद पर कैच लपका। इससे पहले ईशांत शर्मा जीरो पर आउट हुए। भारत का एक सौ चालीस के स्कोर पर नौवां विकेट गिरा। उमेश यादव दो रन बनाकर बोल्ड हुए। फिलहाल आपको बता दें कि इंडिया और Australia के बीच खेले जा रहे टेस्ट सीरीज के दूसरे मैच में भारत को करारी हार मिली है, जिसके बाद से सीरीज में एक एक की बराबरी हो गई है। अब तीसरा टेस्ट छब्बीस तारीख को खेला जाएगा। क्रिकेट से जुड़ी सारी अपडेट्स हम आपको देंगे, तब तक के लिए देखते रहिए डिस्कस इंडिया।